So Hello Guys, केस आप सभी इस वीड़े में आप सभी को बताने वाला हूँ शाओमी के बजट टीवी के बारे में जो की 40 इंच की स्क्रीन साइज में आता है और ये A सीरीस में आता है ये टीवी आप सभी को फ्लिप कार्ड पर देखने को मिल जाता है काफी बढ़िया जो है प्राइस की साब से आपको यहाँ पे स्क्रीन साइज और फीचर भी प्रवाइट किया जा रहे है ये टीवी आप सभी को बाजलीस की डिजाइन के साथ आता है जो की प्रीम मेटल लिखी यहाँ पर देजाइन मिलती है जो कि आपको काफी बढ़ियां यहां पे colors, contrast, depth, सभी चीज़े दिखाता है Steam में आप सभी को वेवाचर इंजिन में मिलता है जो कि काफी बढ़ियां यहां पे colors, contrast and depth वगेरा रोइड करता है Dolby Audio के support के साथ आता है यह TV 20W के speakers के साथ आता है आप सभी को जो output है 20W का देखने को मिल जाता है BTS Virtual X भी इसमें मिल जाता है वहीं पे unmatched entertainment मिलता है आपको इसमें Google TV का operating system मिलता है तो इसमें suggestions वगेरा आपी watch history के साथ से देखने को मिल जाते है सभी movies, shows, live TVs आप सभी various applications के जरीए देख सकते हो इसमें आप सभी को patch wall plus का भी feature मिलता है जिसमें आप सभी को 200 plus जो है live TV channels भी मिल जाते है जो की free रहते हैं अट वहीं पे content वगेरा भी आपको काफी बढ़िया देखने को मिलते हैं इस team में आप सभी को powerful quad core A35 का chip मिलता है जो की काफी अच्छा performance ओफर करता है ये TV आप सभी को 2 HDMI के ports 2 USB के ports offer करता है 20W के speakers के साथ में 1.5 GB की RAM 8 GB की internet storage मिल जाती है सभी applications मिलते हैं Netflix, YouTube, Disney, Hotstar 5 वीडियो जैसे applications चलती है इसमें 21,999 रोपीज इस TV का price है तो आप सभी जरूर से इसको consider कर सकते हो काफी अच्छा well established brand भी आपको यहां पर fraud किया जा रहा है तो जरूर से बताइए अपने opinions इसी TV के बारे में and कोई question है तो comment करिए like कीजे वीडियो को and चैनल पर नगया तो please subscribe कर लेना मिलता हूँ अब सभी से अगले वीडियो में